दोस्तों, प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत जिन भी किसानों को साल के छह हज़ार रुपये का लाभ सरकार की तरफ से दिया जा रहा है, उन सभी किसानों को आगे का लाभ लेने के लिए अपने pm kisan samman nidhi yojana के अकाउंट की KYC करनी होगी। KYC करने के लिए योजना की वेबसाइट पर ही ऑप्शन जोड़ दिया गया है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारे किसान जब KYC करने के लिए जा रहे हैं तो वहां पर उन्हें record not found कुछ इस तरीके का मैसेज शो हो जाता है, जिसकी वजह से वो सभी लोग अपनी KYC नहीं कर पा रहे हैं। तो आज मैं आपको इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूं, जिससे कि ये जो प्रॉब्लम है आपको नहीं शो होगी और आप अपने अकाउंट की KYC कर पाएंगे। कैसे आपको करना है मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। KYC करने के लिए आपको pm kisan samman nidhi yojana की official website पर ही आ जाना है और यहाँ पर जो ekyc का ऑप्शन है इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने आधार ekyc का पेज आ जाता है, जहां पर आपसे आपका आधार नंबर और कैप्चा कोड मांगा जा रहा है, जिसके बाद में आपको सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना होता है। तो यहाँ पर जब आप सर्च करते हैं तो आपको record not found message show हो रहा होगा। यहाँ पर मैं भी चेक करके दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके का मैसेज मुझे भी शो कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने आधार नंबर फिल किया है और यहाँ पर कैप्चा कोड मैंने सेम यहाँ पर इंटर कर दिया है और इसको मैंने सर्च के ऑप्शन पे क्लिक किया। तो यहाँ पर मेरे सामने भी record not found message show हो रहा है। तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया कि जिस तरीके का एरर मैसेज आपको शो होता है सेम यहाँ पर मेरे सामने भी आ रहा है। तो इसका सोल्यूशन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप उसी पेज पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर अब आपको करना क्या है, यहाँ पर सिक्योरिटी रीजन के लिए जो कैप्चा कोड दिया गया है, इस कैप्चा कोड पे अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो आपको लॉन्ग प्रेस करना है, या फिर आप कंप्यूटर से कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है और open image in new tab इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोबाइल में भी अगर आप करेंगे तो लॉन्ग प्रेस करेंगे तो वहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। न्यू टैब में जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर जो कैप्चा कोड आपको दिखाया जा रहा था उससे डिफरेंट एक नया कैप्चा कोड यहाँ पर आ जाता है। तो यहाँ पर जो भी नया सिक्योरिटी कोड आपके सामने ओपन हुआ है, सबसे पहले तो जो भी इस पे इंफॉर्मेशन लिखी है आपको एक पेपर पर पेन से नोट कर लेना है। अगर कोई कैपिटल लेटर है तो कैपिटल में, स्मॉल में आपको सेम उसी तरीके से नोट कर लेना है और दोबारा से उसी पेज पर आ जाना है और यहाँ पर वही कैप्चा कोड जो आपने नई इमेज ओपन की थी उसका कैप्चा कोड यहाँ पर आपको इंटर करना है। तो अब आपको यहाँ पर सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे अभी जो हमें error message record not found show हो रहा था, सेम आधार नंबर में यहाँ पर अब हमें वो मैसेज शो नहीं हो रहा है। तो ये क्यों हो रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली में क्या है, इस वेबसाइट पर जो भी ये कैप्चा कोड फीड है वो इस पोर्टल से सिंक्रोनाइज नहीं है, अच्छे तरीके से उनकी कोडिंग नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से जो एक्चुअल कैप्चा कोड की इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपको टाइप करना होता है वो कैप्चा कोड आपको दिखता ही नहीं है। आपको यहाँ पर गलत कैप्चा कोड दिखाया जाता है, वही आप फिल करते हैं, तभी आपका record not found show होता है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाती है, जिसके बाद में आप अपने आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो फिल करेंगे और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक वन टाइम पासवर्ड रिसीव हो जाता है, जिसको यहाँ पर आपको फिल कर देना है। सबमिट फॉर आउथ इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो KYC है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। आपके सामने सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है। तो यहाँ पर अगर आप मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं तो ये जो कैप्चा कोड है इस पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है open image in new tab, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर एक नई टैब ओपन हो जाती है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो कैप्चा कोड दिखाया गया है इस कैप्चा कोड को नोट कर लेना है और यहाँ पर वेबसाइट पर आकर के वही कैप्चा कोड टाइप कर देना है। तो इस तरीके से मोबाइल फ़ोन से भी आप ये काम कर सकते हैं।
तो आशा करता हूँ आज की video आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। इस video को लाइक करिएगा, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, इस video को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।